उत्तराखंड में नई कैबिनेट में शामिल होने वाले संभावित चेहरे कौन कौन से हैं, ये भी हम आपको जल्दी से बता देते हैं। उत्तराखंड के संभावित मंत्री, पहला देखिए सुबोध उनियाल, दूसरा अरविंद पांडे का नाम भी चर्चाओं में चल रहा है। इसके बाद बिशन सिंह चुफाल का नाम भी चर्चाओं में चल रहा है। लेकिन उत्तराखंड के संभावित मंत्री कौन कौन से हो सकते हैं, ये हम आपको बता रहे हैं ग्राफिक्स के माध्यम से। अरविंद पांडे का नाम भी चर्चाओं में चल रहा है, जो संभावित मंत्री हो सकते हैं। इसके बाद देखिए धन सिंह रावत का भी नाम चल रहा है, बिशन सिंह चुफाल का नाम भी चर्चाओं में चल रहा है, मुन्ना सिंह चौहान का नाम भी चर्चाओं में चल रहा है, ऋतु का भी नाम चल रहा है, रेखा आर्य का नाम भी चर्चाओं में चल रहा है। और सीएम की रेस में किसका किसका फेस हो सकता है, ये हम आपको बता रहे हैं। रामानुज हमारे रिपोर्टर तमाम जानकारी के साथ हमारे साथ लाइव जुड़ गया, उन्हीं का रुख कर लेते हैं। रामानुज, अब एक बड़ा सवाल बना हुआ है कि सीएम कौन होगा अगला, मंत्री कौन कौन हो सकते हैं?
उत्तराखंड में प्रचंड बहुमत हासिल करने के बाद भाजपा के सामने जो अब इस समय चुनौती के तौर पर कोई प्रश्न खड़ा है तो वो यह है कि आखिर उत्तराखंड का अगला मुख्यमंत्री कौन है। इसको लेकर विचार मंथन चल रहा है। पार्टी के नवनिर्वाचित विधायक हों या पार्टी के पदाधिकारी, कार्यकर्ता, सभी इसी बात पर विचार मंथन कर रहे हैं कि आखिर उत्तराखंड का अगला मुख्यमंत्री कौन होगा। देहरादून से लेकर दिल्ली तक इसी तरह के कयासबाजी लगाए जा रहे हैं, चाहे वो सीएम की रेस में शामिल नामों को लेकर हो, चाहे या, या जो मुख्यमंत्री हैं पुष्कर सिंह धामी उनके नाम को लेकर हो, इस तरह की चर्चा चल रही है। लेकिन सबसे बड़ा जो सवाल है और सबसे बड़ी बात यही है कि आला कमान से जब तक किसी तरह से कोई इशारा नहीं मिलता, किसी तरह से सहमति नहीं बनती, तब तक किसी भी तरह के कयासबाजी पर या जो इस तरह की अटकलें चल रही हैं उस पर अब सवालिया निशान जो लग रहा है उस पर विराम नहीं लगता। सबसे जो महत्वपूर्ण सवाल है वो यही है कि दिल्ली में विचार मंथन होने के बाद ये तस्वीर साफ हो सकती है और पार्टी के जो सूत्र हैं वो बता रहे हैं कि होली के बाद उत्तराखंड में नई सरकार का गठन होगा। तो इस तरह से अब मुख्यमंत्री के नाम पर चर्चा चल रही है और जिस तरह से आपने कई नाम का जिक्र किया, चाहे वो अब मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी हो या पूर्व मुख्यमंत्री रमेश पोखरियाल निशंक हो, धन सिंह रावत हो या और जो दूसरे नाम है, सतपाल महाराज पर्यटन मंत्री रहे हैं, उनके नाम की चर्चा हो, इस तरह की चर्चाएं जरूर चल रही हैं। लेकिन विधानमंडल दल की जब बैठक होगी और अब उसमें तय किया जाएगा कि आखिर उत्तराखंड का मुख्यमंत्री कौन होगा, विधायकों में से ही उत्तराखंड का मुख्यमंत्री होगा या जिस तरह से भाजपा सरप्राइजिंग मोमेंट के तौर पर काम कर।
ये बहुत बड़ा सवाल बना हुआ है रामानुज, और दिल्ली में बड़े नेताओं का डेरा भी हम देख रहे हैं कि लगा हुआ है। आप